हेलो आज चेप्टर वन के नुमेर्कल 1 से 6 था ठीक है और परड़े आपको नुमेर्कल पूरी NCRT प्लस उमार वित्तल गे परते एक चेप्टर के नुमेर्कल आपको प्रोवाइड रहे ठीक है पहले बताने पुस्तन खैसे सोल वही है जैसे इलेंट्टोन पर एक दिसमलग चेप्टर की वार माइनस उन्ने स्कूला मिन आवेस है तो अलफा कड़ पर कितना आवेस होगा अलफा कड़ हेलियम नाविक को अलपा कड़ कहते है सबसे पहले जैसे आपको नाविक दे रहें 7N14 यही दिया ठीक है यह 2HE 4 हेलियम नाविक को अलपा कड़ कहते ह और वहले हो आपा शय है सी और पाल लिखने जैसे पहले इनमे नम्हाएं रब एलेट्रोनगी कहते होग ए इसलिए सेविझ तो यहां सीविझ क्या है इलेट्रोनो की संख्या कितनी हो गये 7, यही से निकाल ले, बेटा, प्रोटोनों की संख्या, तो प्रोटोनों की संख्या, कितनी 7, और निउट्रोनों की संख्या, निउट्रोनों की संख्या की बात करें, तो यहां से आएगे, निउट्रोनों की संख्या, यहां प्रोटोन प्लस निउट्रोन होते हैं, जब आप को पता है कि proton seven है तो नीट्रोन कितने हुए seven तो यहां से पहले clear हो जाए कि electron number of electrons number of protons और number of neutrons तो यहां से electron seven proton seven यह लिखा जो seven यही electron की संख्या होगी यही proton की संख्या होगी और neutron की संख्या यहां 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 प्रोटोन प्लस नीट्रोन है तो यहां से proton clear है seven तो seven less कितने हैं सेवे बच्ची ऐसे च्छे सी 12 तो यहां number of electron number of electron कितने हो गए six और number of proton कितने हो गए six तो यहां से number of neutron निगा लिए तो neutron कितना होगा यहां कितने है 12 तो 12 मैंसे 6 को क्या गर दे हो यहां neutron plus proton है और यहां यही proton की संख्या है यही इलेक्टोन की संख्या है यही electron की संख्या है तो यहाँ इलेक्ट्रोनों की सख्या कितनी है नम्मर ओप इलेक्ट्रोन कितने होगे 7 नम्मर ओप इलेक्ट्रोन 7 नम्मर ओप प्रोटोन 7 और नम्मर ओप नियुट्रोन यह होगे 7 30 में से लेस कर देऊ तो कितने होगे 6 ठीक है यहाँ से किलिया है और अलफा कड़ पर आवेश, कितना होगा, यहां से पता लगते हैं, कितने हैं, तो 2 ही होगते हैं, कैसे, एक परभासा है, आवेश का क्वांटी करांब, किसी बस्तु पर आवेश की मात्रा की, किसी बस्तु पर आवेश की मात्रा की, एलेक्ट्रोन के परमाण की पूर भुड़त होती हैं, Q इक्वल एन ती, तो यह तो बेटा होगई आवेश की मात्रा, आवेश की मात्रा होगई, कि एन क्या है, एलेक्ट्रोनों की संख्या एलेक्ट्रोन के आवेस का परिवार यह फोर्म है जब आपको E के लिए यहां से E के लिए रहे 1.6 N की पाउर माइनस 19 पुला आप Q दिया जाएगा तो आपसे N पूछा जाएगा और N दिया जाएगा तो आपसे Q पूछा जाएगा थीक है तो यह से कापी कुस्टर है कुस्टर नम्मा टू ये भी ऐसी लगेगा थिरी है फोर है अगर क्यू इक्वल एनी से कितने कुस्टर हो जाएगी जैसे कुस्टर और सुले रेड़ आवेस उधानावेस जे कैसे पता लगे दिखो बिदर कोई बॉड़ी है इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल होती है कोई बॉड़ी है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होती है विस उस पर चार्ज नहीं होता है जितना पॉस्टिब चार्ज चार्ज तो होता है लेकिन नेट चार्ज जीरो होता है जितना चार्ज पॉस्टिब होगा उतना ही चार्ज ताब चाट्टर ट्रांस्पर कैसे करें दो ब accepts 粉 missed कि यहां नमार अप्रोटोन कितने नमवा प्रोटोन कितने हैं और नमपर उपितने हैं यहां अगर हम हम आख यह म उन्हें डीनमेटोइ़ ल्यक्तोन ट्रांसपर होए फिर है यह सबसे हलके होते हैं तो यहां से जब two electron transfer हो गए तो यहां से जब two electron transfer होए तो यह two electron अब यह cancel होगे तो यह body कैसी charge होएगी body positive charge और यह body negative charge तो यहां electron पहुझ गए तो यह electron की क्या होगे अधिकता इलेक्ट्रोनों की अधिक्ता और यहां हो गई इलेक्ट्रोनों की कमी जब इलेक्ट्रोनों की कमी होगी तो बोडी पॉस्टिव चार्ड होगी और जब इलेक्ट्रोनों की अधिक्ता होगी तो बोडी निगेटिव चार्ड होगी आपकुस्टन यसे पहला दूसर एलेक्ट्रोन पर कितना आवेस है एक्वल बन पॉएंड सिक्ट एंटी पावर माइनस यह कूलाम दिए एलेक्ट्रोन पर चाल देगा ठीक है और पूझ क्या रहे आलफा कड़ पर आवेस कितना होगा तो कितना चार्ज रहे तो यह नम्मर ओफ एलेक्ट्रोन कितने है दो आपको क्यू बढ़ाबर एडिक बस अगर आपसे चार्ज पूझे तो क्या अगर ने आएं आपको किलीर करने पड़ है और एम दे रहे तो क्यों बूसे e की वेलु फिक्स है दे है या ना दे है एलेक्ट्रोन पर आवेस तो यहां से हिलियन आविक को आल्फा कड़ कहते हैं तो आल्फा करण कितना 2HE4 तो यहां कितने ऐलेक्ट्रोन हुए दो तो तो आपका E की value कितनी हो गई, दो, E की value कितनी है, 1.6 इंटु 10 की पावर मैनस, यह फूला, यह आपका पहला answer, electron पर इतना अवेस इया है, ठीक है, electron पर मैनस का आवेस होता है, red आवेस, proton पर धना आवेस होता है, या आप ऐसे भी कह सकते हैं एक और तरीका है एक तरीका यह है कि आलफा कड में दो प्रोटोन तथा दो निउट्रोन होते हैं तो और तू और प्रोटोन पर अलफा गया है तिलेक्रोन पर आवेस माइनस का होता है और प्रोटोन पर क्लस कलिकेन आवेस कैसे बराबर है तो कितना बन पॉइंट सिक्स टेंटी पावर माइनस निउट्रोन पर चार्ड जीरो होता है नेट्रोन पर चार्ड जीरो होता है ने यह पॉइंट टू 10 की पावर माइनस 19 खुल तो यह ऐसे भी अलखा कड में दो प्रोटोन दो नीट्रोन होते हैं नीट्रोन आवेस रहत होते हैं तो यह जीरो चार्ज हो जाएगा और प्रोटोन 2 है प्रोटोन 2 होते हैं तो यह पर 1.6 10 की पावर माइनस 19 और 2 गा कहसे रही तो यह पहला कुलां का रही है कुलां का रषार सहे कोई अगर किसे बोडी में निगे चाहर्ज है तो उस पर इलेक्रोन की क्या होगी इलेक्ट्रोनों की अधिक्ता होगी, इलेक्ट्रोन ट्रांस्पर होगे, इलेक्ट्रोनों की अधिक्ता होगी, ठीक है, उस पर सामा नमस्ताम कितने इलेक्ट्रोन न देंगे, तो इलेक्ट्रोन की अधिक्ता होगी, कितने इलेक्ट्रोन, देखे, आपको वेलू काई की दियर फॉर्मूला का है Q इक्वल N E Q इक्वल N E आप दो बात है Q दे रहे तो N पुछे R दे रहे तो Q पुछे यहाँ से N इक्वल क्या होगा Q अपॉन E Q कितना दे रहे है 1 1.6 10 की और माइनस ठीक है यहाँ से N कैसे निकाली अगर यहाँ 16 कूड़े कर 10 होगे अब आदा 10 की पावर कितनी है माइनस 19 या 19 कैदे उपर हाथ काई की पेटा प्लस की कितनी होगी अगर हम 10 है नीचे 16 एक पावर हिदर कांदो कितनी होगे 18 आप यहाँ 16 96 4 4 16 दूनी 32 65 इतने इलेक्ट्रोन होगी इतने इलेक्ट्रोन क्या होगी अधिक्त ठीक है ऐसे दूसर ना कुछ सकते कुछर नम्मर 3 की बाद कुछर नम्मर 3 इत चालट पर कितना यह भी Q की वेलू देड़े 2.4 10 की पावर माइनस 18 गुड़ा ठीक है Q की वेलू देड़े और कैसा आवेस है? धना आवेस है और बोडी में धना आवेस होगा तो इलेक्ट्रोनों की कम होगी ठीक है? लेजिद नम्मर ओ इलेक्ट्रोन, as comparing product एक चालट पर कितना धना आवेस है? ठीक है और कितने इलेक्ट्रोन की अधिक्ता या कम ही है? means N आप से उसले, formula Q एक्वाल N E यहां से N एक्वाल Q अपाउन E, ठीक है? सेम बैसे कुस्ट्रोन है Q 2.4 10 की पावर 18 यह और 1.6 पावर कितने है? 9, तो यहां से N एक्वाल देखो कुरू यह कितने है? 24 16, पावर कितने है? 19 उपार 18, तो प्लस बन प्लस की 19, प्लस बन ठीक है? और प्लस बन किवाल एक्जीरू? कितना आएगा? 15 N इक्वाल 15 अब इलेक्ट्रोनों की कमी होगी तो इलेक्ट्रोनों की कमी होगी बोडी पर कैसा चार्ड दे? बोडी पर पॉज्ट्रोनों की कमी होगी ऐसी कुस्षा नमबर फोर्ड किसी बस्तु को 4 दिसम्लबाद बुड़े 10 की पावर माइनस 19 कुलाम से धनावेशित करने के लिए कितने एलेक्ट्रोन निकाले जाए? N इलेक्ट्रोन निकाले जाए? कितना थी? सेम यही है, कितना दे रहे है, 4.8, पावर कितनी दे रहे है, 19, कूलाम, अगर क्यू देंगे तो उसका यूनिट क्या होगा, कूलाम, हम यूनिट से पैचान करें, ठीके, हवें काही की वेलू, दे, कितना हो जाएगा, 4.8, 10 की पावर, माइनस, 19, यह कैंसे, इतने बार, 3 बार, तो एन की वेलू कितनी हो जाएगी, 3, इलेक्ट्रोन कमी क्या देखता, वो यहां से पता लगे, अगर बोडी के कैसा चाहर दे, धनावेसित, बोडी को में पोजिटिव करने, धनावेसित करने, तो इलेक्ट्रोन निकालने पड़ें, तो बोडी कैसी हो जए, इलेक्ट्रोन निकालने पड़ें, कितने, 3 इलेक्ट्रोन निकालने दाएगे, ठीक है, कुर्सर नमबर 5, question number 5 7 and 14 ना भी पर कूला में आवेस की गड़ना की दिए देखो बेटा हमने पहली बता है हमें आवेस बताने तो फर्मूला क्या हो जाएगा q equal and e आपको अगर q पूछ रहे तो आपको n नेकाल ले ठीक हो n क्या है नम्मर ओ इलेक्ट्रोन क्यों two q 7 एचा हो यहां में बताओ 7 क्या है इलेक्ट्रोनों की संक्या कितने है नम्मर ओफ 耶енногосли स्थे लिए बता है यह तरह माद संक्या थिक है यह नेयरे कि संक्या होती है और स्थे प्रोट्व संक्या होती है दब सेण 4 इंटल कितने कि एंख सेविं बते तो यहां से 7 हो गया, नम्मर उप इलेक्ट्रोन E की वैलू पता है, 1.6 N की पावर मैनस 90, क्यूट गोल कित्ता हो गया, यह हो गया, 12, खूला, ठीक है, यह कुस्तर नम्मर, और कैसा चाल, पोजिटिब चाल, नाविक अबेसा धनावेसित होता है, ठीक है, उसमें न्यूट्र और रोटोन होते हैं, इलेक्ट्रोन चक्रा रगाते हैं, आविक पर आवेस, ठीक है, पोजिटिब होती है, कुस्तर नम्मर, 6, क्या गया है, यदि किसी आवेसे चाल, पर 1500 इलेक्ट्रोनों की अधिक्ता है, अगर इलेक्ट्रोनों की अधिक्ता है, जब इलेक्ट्रोनों की एक वोडी से दूसरी वोडी पर एलेक्ट्रोन ट्रांसपर होगे एक वोडी से दूसरी वोडी पर एलेक्ट्रोन ट्रांसपर होगे एक वोडी है एक वोडी है एक वोडी है एलेक्ट्रोन ट्रांसपर होगे जो एलेक्ट्रोन एक गया दूसरा तीसरा तो इस पर क्या हो रहा ह तो इलेक्ट्रोन ट्रांसपर हो रहे है इस डिप्यमाने ठीक है जब आप करेंगे तब इसमें इलेक्ट्रोनों की क्या होगी इलेक्ट्रोनों की अधिकता होगी जब इलेक्ट्रोनों की कमी होगी जब इलेक्ट्रोन की अधिकता होगी तो इलेक्ट्रोन कैसे हुए बोडी कै क्योंकि कोई भी बोडी है तो उसमें धनाबेस और रेडाबेस आपस में बरावत है जब इलेक्ट्रोन इधर से लेगे तो पॉस्ट्व जादा कुछी है ठीक है ऐसे आपके आपके अधिकता है तो बोडी की चार्ज है नेगेटिव चार्ज एलेक्ट्रोन की कमी है तो बोडी कैसी होँगा है तो बोठी केसी होगा अधिकताई लेक्तर की यह तो बोड़ी कैसी होजै सिंदी पाण में बड़ी के कमें होती तो थन अवेश अब परस्ट-थार्क होगोम एक उसुल यह सितल किसेल ही द्लाकिको पर उपस्थेस बिक्रती और आवेश की इसब किर डिवक्रतृ फ़र्बूला Q इक्वाल N आप E की वेल को फिक्स है एली बता चुकिए और ये कितना देरे 15, Q आ जाया था 2 0 दे 2 0 कितना हो जाया 70 और 16 का पंद्रम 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 दो से पच्चिस और दो से चालिज चोबिस होगे इतना हो गया 24 Q पल इधारे 2.4 10 की पाबर माइनस 16 कूला और कैसा बोड़ी कैसी होगी प्रकृती आबेश की प्रकृती धान आबेश नहीं लेक्रोन का अधिक्ता है तो बोड़ी बार रेड़ा प्रकृती बोड़ी नेगेटिव चार्ड होगी नेगेटिव चार्ड होगी नेगेटिव चार्ड ठीक